एवरीवन, ये वीडियो जो है वो CLASS 8 के स्टूडेंट्स के लिए है और CLASS 8 में आज हम लोग हिस्ट्री का आपका चैप्टर वन करने वाले हैं जो कि है मॉडर्न पीरियड यानी कि आधुनिक काल। प्रीवियस क्लासेस में जो है आप लोगों ने हिस्ट्री के बारे में पढ़ा समय के साथ, जो कि आप लोग का दो पीरियड आप लोग पढ़ चुके होंगे पीछे क्लासेस में, एंशियंट एंशियंट हिस्ट्री और हमारे <clears throat> मेडिवल हिस्ट्री। जैसे कि हमारे आपके एंसेस्टर्स जो हैं वो the way our ancestors lived was very different, यानी कि जैसे हमारे पूर्वज रहे हैं वो हमारे रहने के तरीके से काफ़ी ज़्यादा अलग हैं। एंड सो इसीलिए जो है जो to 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 characterize these changes, इसीलिए जो है हमारे जो इतिहासकार रहे हैं उन्होंने हिस्ट्री को तीन भागों में बांटा है, एंशियंट, मेडिवल और मॉडर्न। ये जो आपको ब्रॉड डिवीज़न है ये हमारे सोसाइटी के निर्माण, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर या फिर सांस्कृतिक या फिर राजनीतिक स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है समय के साथ जो इसमें चेंजेस आए हैं। The modern period is said to have begun, यानी कि जो हमारा आधुनिक काल है वो कहा जाता है कि अठारहवीं शताब्दी में शुरू हुआ। Some of the defining features of modern era, यानी कि अगर आधुनिक काल की हम बात करें तो इसमें जो है महत्वपूर्ण रूप से इंडस्ट्रियल, यानी कि जो आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन जो होता है ना, औद्योगिकीकरण या फिर साइंटिफिक प्रोग्रेस यानी कि वैज्ञानिक आपको विस्तार देखने के लिए मिला। इसके अलावा उपनिवेशवाद, शहरीकरण, शहरों का विकास, ये सब जो है मॉडर्न हिस्ट्री में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। The changing trends were first, यानी कि पहली बार ये जो आपको बदलाव हो रहा था वो यूरोप में देखा गया और समय के साथ जो है इसने पूरे भारत को भी बदल कर रख दिया। इसके सोर्सेज क्या क्या हैं, तो एज़ कंपेयर देखिए जो कि पुरानी हमारा पीरियड है उसके बारे में पढ़ने के सोर्सेज बहुत कम है, मेडिवल पीरियड के भी पढ़ने के कम हैं, लेकिन जो आपको मॉडर्न हिस्ट्री के सोर्सेज है वो काफ़ी डिफरेंट है इन लोगों से नेचर में। One of the primary source, यानी कि इसका अगर हम बात करें कि इसका नेचर जो है वो डिफरेंट क्यों है, तो इस समय तक प्रिंटिंग प्रेस का विकास हो चुका था और प्रिंटिंग मटेरियल जो है उस समय के जानकारी देने के लिए अवेलेबल है। एंशियंट पीरियड में क्या था, जो पुराने समय में जो बिल्डिंग्स या फिर जो शिल्प कला ये सब लिखे हुए रहते थे पेड़ के छाल पर या फिर पिलर वगैरह पर, उसी से हम लोग पढ़ पाते थे। उस समय संस्कृत, पाली या फिर प्रा, प्राकृत लिपि का इस्तेमाल किया जाता था। वहीं मेडिवल पीरियड की बात करें तो वहाँ पर जो है जो किला वगैरह या फिर मॉन्यूमेंट वगैरह पर जो आपको लिखा हुआ रहता था इन्फॉर्मेशन, उसी से हम लोग पढ़ाई करते थे। या फिर रूलर्स भी जो है आपको कुछ अपना हिस्ट्रियल हिस्टोरिकल अकाउंट लिख कर जाते थे, या फिर जो विदेशी ट्रैवलर्स आते थे वो कुछ आपको ब्यौरा छोड़कर जाते थे, तो उसके बारे में जो जैसे कि आपको अरबी, पारसी, तुर्की भाषा में जो है अलग अलग प्रकार के सोर्स अवेलेबल थे जिनसे हम पढ़ते थे। लेकिन वही अगर हम मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें तो मॉडर्न हिस्ट्री के जो है कई सारे सोर्सेस हैं, जैसे कि ऑटोबायोग्राफीज हैं जो खुद से लिखे गए अपने जीवन पर गाथा होती है, या बायोग्राफी जो दूसरे किसी के जीवन को डिस्क्राइब करती है, या फिर सरकारी दस्तावेज है, कई सारे एंसाइक्लोपीडिया जो एनसाइक्लोपीडिया है वो है, या फिर जो ईयरली बेसिस पर जो बुक्स प्रकाशित हुआ करती थी, वार्षिक किताबें हैं, या फिर जो है सरकार के द्वारा जारी की गई सूचनाएँ हैं, सेंसस है जो कि आपको सर्वे वगैरह होता है, कई सारे भाषण हैं, कई सारे फोटोग्राफ्स है, कई सारे आपके हाथ से लिखे गए इंफॉर्मेशन हैं जो कि उस समय के घटनाओं का का आपको विटनेस है, गवाह हैं। इसके अलावा न्यूज़पेपर, मैगजीन और कई सारे जो है हिस्ट्री की किताबें भी उस समय की अवेलेबल है सोर्सेज के रूप में। सबसे पहले द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन यानी कि औद्योगिक क्रांति। द टर्म यानी कि इस टर्म का मतलब क्या होता है, औद्योगिक क्रांति का मतलब, ये जो औद्योगिक क्रांति है ये आपको चेंज है। <clears throat> जब हम लोग जो है ना, जो हम लोग का हस्तशिल्प का विकास हो रहा था, आर्थिक रूप से ये इंडस्ट्री का रूप ले रही थी, जब मशीनीकरण हो रहा था, ये जो प्रक्रिया है वो अठारहवीं शताब्दी में शुरू हुई थी इंग्लैंड में और धीरे धीरे जो है ये दुनिया के अलग अलग हिस्सों में पहुँची। It led, इससे जो है काफ़ी ज़्यादा आपको व्यापार में या फिर ट्रांसपोर्ट सिस्टम के में काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ, नए नए कंटिनेंट्स का खोज हुआ, मिडिल क्लास वर्ग का उदय हुआ। द इंडस्ट्री नीडेड यानी कि जो उस समय के उद्योग थे उनको ज़्यादा मात्रा में पूंजी की आवश्यकता थी। न्यू इंडस्ट्री और इन उद्योगों के विकास के साथ ही जो है कई सारे शहरों का भी उद्भव शुरू हुआ। ये इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो है वो इंग्लैंड में ही क्यों शुरू हुआ? तो इंग्लैंड जो है अठारहवीं शताब्दी में वो आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस पोजीशन में था। इस पोजीशन में वो था कि किसी भी प्रकार का जो है वो आपको उद्योग को शुरू कर सकता है और उसको चला सकता है, क्योंकि वहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में सप्लाई अवेलेबल था, नेचुरल रिसोर्सेज काफ़ी अच्छे थे। इसके अलावा जो है मतलब मुख्य रूप से कोयला और आयरन जो थे इंडस्ट्री का उस समय का ज़रूरत था और वो वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध थे। इसके अलावा जो है इंग्लैंड में उस समय एक आपको स्टेबल सरकार थी जो कि आपको उस वहाँ पर व्यापार और कॉमर्स को बढ़ावा दे रही थी। वहाँ पर जो है कई सारे व्यापारी और मर्चेंट्स को जो है छूट दिया जा रहा था व्यापार करने का। इसके अलावा जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो आपको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी अपने पॉलिसीज़ को लेकर, जोग्राफिकल एक्सपेंशंस को लेकर अपना वो विकास भी कर रहे थे, भौगोलिक विकास, भौगोलिक विस्तार कर रहे थे। दे लेड टू रैपिड <clears throat> उन्होंने उन लोगों ने जो है लगातार आपको उपनिवेश जारी रखा अपना दूसरे देशों के साथ, मतलब दूसरे देशों में जाकर व्यापार करना, जिससे जो है इंग्लैंड को आपको सस्ते मात्रा सस्ते में जो है रॉ मटेरियल मिल जाता था दूसरे देशों से, जैसे कि भारत से ही ले जाते थे वो लोग आपको, यहाँ पर उनका कॉलोनी था तो। और ये सारे कॉलोनीज जो थे वो क्या करते थे, उनके लिए मार्केट प्लेस भी बन जाते थे, यहीं से सब मान लो वो लोग ले जाएँगे अपने देश में, उससे कुछ बनाएँगे प्रोडक्ट और फिर यहीं लाकर बेचेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है <clears throat> उनको मार्केट भी मिल जाता था और रॉ मटेरियल भी मिल जाता था। अब इन्वेंशंस ऑफ मशीन्स की हम बात कर लेते हैं, मतलब मशीनों के खोज की। जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, जो कपड़ा उद्योग है, वो पहली बार जो है आपको मर्चेंटाइज किया गया था, यानी कि पहली बार जो है उस उसमें जो है आपको क्या किया गया था, व्यापारी व्यापारी मुख्य रूप से मतलब काफ़ी ज़्यादा रैपिडली बढ़े थे। पीपल लाइक यानी कि जेम्स मार्ग मार्गसीव्स या फिर रिचर्ड आर्कराइट या सैमुअल क्रॉम्पटन या एडमंड कार्टराइट या फिर एली विटनी, ये सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने कई सारे नए मशीनों का खोज किया था, जिसमें spinning jenny, power loom, water frame, spinning mule या फिर कॉटन लूम वगैरह शामिल थे, जिससे कि कपड़ा का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा तेज हो गया था। स्टीम इंजन का आविष्कार जब जेम्स वॉट ने किया और जॉर्ज स्टीफेंसन ने, तो इससे जो है काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिला। जो आपको माल का उत्पादन हो रहा था ना एक जगह से दूसरी जगह उसको भेजने में, इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिला। Machines began to slowly use, यानी कि मशीनों से जो है धीरे धीरे आपको एग्रीकल्चर प्रोडक्शन भी शुरू हो गया। The industrial revolution is looked upon as an important landmark in the history of the world, यानी कि जो ये औद्योगिक क्रांति है ये विश्व के इतिहास में काफ़ी ज़्यादा इसका महत्व है। क्यों? क्योंकि समय के साथ जो है इसने सारे आपके प्रोडक्शन के क्षेत्रों को इसने प्रभावित किया और एक तरीके से कह सकते हैं कि सारे के सारे कॉन्टिनेंट्स में ये फैल गया। सम ऑफ द चेंजेस, यानी कि क्या क्या चेंजेस आए औद्योगिक क्रांति के साथ, उसको जो है यहाँ पर बताया गया है। स्प्रेड ऑफ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, यानी कि जो आपको औद्योगिक क्रांति का जो विस्तार था ब्रिटेन में, वो आ, सबसे पहले ये ब्रिटेन में हुआ था और ब्रिटेन में ही जो है आपको ब्रिटेन में ही जो है मशीनों के इन्वेंशन से सबसे पहले फ़ायदा पहुंचना शुरू हुआ था। सेवरल फैक्टर्स, यानी कि आपको ये जो आपके कई सारे ऐसे कारण थे जिसके कारण इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ था, औद्योगिक विकास हुआ था। The country had a required, यानी कि देखिए इंग्लैंड में जो है आपको पर्याप्त मात्रा में पूंजी उपलब्ध थी, वहाँ पर जो है आपको फाइनेंसेस की कोई कमी नहीं थी। इसके अलावा जो है सागर वगैरह के ऊपर भी जो है सीज वगैरह के ऊपर भी इंग्लैंड का अच्छा अधिकार था, जिसके कारण जो है उसकी कई सारी कॉलोनीज स्थापित हो गई थी जहाँ से वो रॉ मटेरियल लाते थे और गुड्स का मैन्युफैक्चर किया करते थे। इसके अलावा जो है आयरन और कोयल के भी रिजर्व्स अच्छे थे ब्रिटेन में। इट ऑल्सो यूज्ड, इसके अलावा जो है शिपिंग इंडस्ट्री भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा विकसित थी। 1720 ईस्वी में इंग्लैंड ने जो है आपको 4000 कॉटन बेल्स का इस्तेमाल किया था अपने फैक्ट्री में। बाय द मिडिल ऑफ, और वही 19वीं शताब्दी के आने तक जो है वो आपको मिलियन बेल्स तक पहुंच गया। समझिए कि कितना तेज़ी से विकास हो रहा है कि 4000 से सीधे कहाँ तक पहुंच गए हैं, मिलियंस तक पहुंच गए विद इन ईयर्स। 1701 ईस्वी में इंग्लिश ने जो है आपको एक्सपोर्ट किया था साठ, आप देख सकते हो साठ मिलियन डॉलर का, और फिर जो है एक शताब्दी के बाद ये जो आपको एक्सपोर्ट था वो 350 मिलियन डॉलर तक पहुंच गया। विकास आप साफ साफ देख सकते हो डबल ट्रिपल फाइव गुना से भी ज़्यादा हो गया। इंग्लैंड वॉज प्रोड्यूसिंग, यानी कि इंग्लैंड जो था काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्शन का काम कर रहा था और अपने पड़ोसी देशों को सप्लाई भी कर रहा था। फ्रॉम ब्रिटेन इंडस्ट्रियल, यानी कि ब्रिटेन का ये जो औद्योगिक क्रांति था ये धीरे धीरे बाकी सारे दूसरे यूरोपियन देशों में भी फैलना शुरू हुआ। इंडस्ट्रियलाइजेशन से जो है आपको पूंजीवाद का भी जन्म हुआ, आपको राजशाही का भी जन्म हुआ। एज ए रिजल्ट यानी कि आपको यही इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन था, यही औद्योगिक क्रांति थी जिसके कारण जो है प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा तेज इस काफ़ी ज़्यादा स्केल पर होने लगा था यूरोपियन देशों में। इससे जो है आपको नए नए मार्केट भी बनने लगे थे। जो नए मार्केट थे वो आपको अफ्रीका और दूसरे एशियन कंट्रीज़ में ये लोग बना रहे थे। इन द बिगिनिंग यानी कि शुरुआत में यूरोपियन नेशंस भी जो थे वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थे उनके ट्रैक को प्रमोट करने में। लेकिन जब उन लोगों ने देखा कि पॉलिटिकल सिचुएशन उनके यहाँ पर क्या हो रहा है, अनस्टेबल हो रहा है, अस्थिर हो रहा है, तो उन्होंने जो है अपना इंटरेस्ट लेना थोड़ा सा पॉलिटिकल अफेयर्स में शुरू कर दिया, ये इसको पीछे छोड़ दिया। ग्रेजुअली दे एस्टेब्लिश्ड सेवरल, धीरे धीरे करके इन लोगों ने कई सारे उपनिवेश को स्थापित किया, क्योंकि उनके ज़्यादातर रूलर्स जो थे वो अफ्रीकन या एशियन कंट्रीज़ के ही थे। इसके अलावा ट्रेड यूनियनिज्म यानी कि जो व्यापार का आपको इनका यूनियन था या सोशलिज्म या समाजवाद था, ये जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ने के साथ वर्कर्स का एक्सप्लोटेशन भी करने लगे। आ, मतलब कि एक्सप्लोटेशन का मतलब होता है शोषण, <clears throat> मतलब कि काम ज़्यादा करवाना और पैसे कम देना। But from the nineteen century, लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी के बाद जो आपके मजदूर थे उन्होंने अपने आप को यूनियन यानी कि आपको एक इकट्ठा करना शुरू किया, अपने आप को क्या किया, एकता एक, एकता अपनी एकता को दिखाना शुरू किया और अपने हितों की रक्षा वे स्वयं करने लगे। दीज यूनियंस डिमांडेड, ये सारे जो यूनियंस थे ये ज़्यादा मजदूरी मांगते थे। इसके अलावा जो है कहते थे कि उनका काम करने के घंटे भी कम किए जाए, उनके काम करने का जो कंडीशन है उसको भी बेहतर बनाया जाए। उनको जो है कई सारे लोगों ने सपोर्ट किया, जैसे कि कार्ल मार्क्स या फिर फ्रेडरिक एंजल्स जैसे लोगों ने जो है आपको इनको सपोर्ट किया, जो कि आपको कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो के भी राइटर हैं। देयर राइटिंग्स यानी कि इन्होंने जो आपको लिखा किताब वगैरह, उसमें जो है डॉक्ट्राइन ऑफ सोशलिज्म का जिक्र किया, जिसमें सोशल सिस्टम के आपके सारे संसाधन या फिर प्रॉफिट्स वगैरह के बारे में डिस्कस किया गया था। द आइडियाज़ यानी कि ये जो सारे विचारक थे, इनके सारे विचार जो हैं आपको प्रैक्टिस में लाए गए लेनिन के द्वारा। लेनिन उस समय के आपके यूरोपीय देश के मुख्य हुआ मुखिया हुआ करते थे, जिन्होंने जो है रिवोल्यूशन को लीड किया था रसिया में 1917 में। दिस रिजल्टेंट, इससे जो है क्या हुआ, आपको सार जो वहाँ का राजवंश था वो पूरी तरीके से ओवरथ्रो कर दिया गया और रशिया में जो है सोशलिस्ट सिस्टम की स्थापना हो गई। अब आते हैं अमेरिकन और फ्रेंच रिवोल्यूशन पर। जो अमेरिकन रिवोल्यूशन है वो सत्रह सौ छिहत्तर में वो आपको पहली बार ऑर्गेनाइज किया, उसने पहली बार ऑर्गेनाइज किया पूरी दुनिया को <clears throat> सही तरीके से अपना शासन चलाने में। द इंग्लिश गवर्नमेंट यानी कि आपको जो आपको अंग्रेजी सरकार थी वो लगभग तेरह उपनिवेशों पर शासन कर रही थी नॉर्थ अमेरिका में। The people who had settled in these colonies, और इन उपनिवेशों में जो लोग आपको सेटल हो गए थे वो मुख्य रूप से आपके इंग्लैंड के ही थे, लेकिन वे लोग जो थे आपको इंग्लिशमैन के सारे जितने भी अधिकार होते थे उनको मानने से इनकार करते थे। और और क्या था, लिविंग इन और इंग्लैंड में रहने से भी इनकार करते थे। They were subject to higher taxes, यानी कि इनसे जो है ज़्यादा आपको हायर टैक्सेस की उम्मीद की जाती थी। और मेनी रेस्ट्रिक्शंस ऑन ट्रेड, और इनके व्यापार पर भी जो है कई सारे रेस्ट्रिक्शंस और लगाए जाते थे, प्रशासनिक प्रशासन लगा के रखता था। This caused the colonies to revolt and there many and were many uprisings. इससे जो है जो आपको औपनिवेशिक आपको जितने भी राज्य थे उन्होंने क्या किया, रिवोल्ट करना शुरू किया, यानी कि विद्रोह करना शुरू किया। द पीपल लिविंग, यानी कि जो इन उपनिवेशों में रहने वाले लोग थे वो कंसीडर देमसेल्फ, उन्होंने जो है अपने आप को अमेरिकन नेशन का कंसीडर किया, माना, और उन्होंने जो है कहा कि भाई हम लोगों को इंग्लैंड से क्या चाहिए, आज़ादी चाहिए। चार जुलाई को जितने भी आपके रिप्रेजेंटेटिव्स थे तेरह कॉलोनीज़ के, वो आपको फिलाडेल्फिया में मिले और उन्होंने क्या किया, आपको घोषणा कर दी अमेरिका के इंडिपेंडेंस की। द असर्शन ऑफ इंडिपेंडेंस, ये जो आपको आज़ादी थी कॉलोनीज से, इससे यहीं से शुरू हुआ अमेरिकन रिवोल्यूशन, और जो आपको अमेरिकन वॉर था इंडिपेंडेंस का <clears throat> वो भी कह सकते हो आप। द कॉलोनीज लेड बाई, यानी कि ये जो आपको उपनिवेश था इसका नेतृत्व जॉर्ज वाशिंगटन कर रहे थे, जो कि खुद उस समय क्या थे, यूएसए के आपके मुखिया थे। एक कॉन्स्टिट्यूशन वाज फ्रेम्ड, उनके जो है संविधान का निर्माण किया गया। By an integral part of constitution was the bill of rights, और इस कॉन्स्टिट्यूशन में जो है एक बिल ऑफ राइट्स रखा गया, जिसमें जो है अमेरिकन सिटीजन्स के सारे जो फ्रीडम थे उसकी गारंटी ली गई, यानी कि उसको गारंटीड किया गया कि इतना तो राइट सब किसी को रहेगा, जिसमें जो है आपको स्पीच, रिलीजन और जस्टिस का आज़ादी आपको शामिल था। अब बात करते हैं इंडिया अठारहवीं शताब्दी में क्या कर रहा था। तो दस वी सी दैट अब हम लोग देख रहे हैं कि पूरी दुनिया क्या हो रही है, कई सारे उसमें आंदोलन चल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ रहा है अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में। द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, इस इससे जो है आपको इम्पेरियलिज्म भी काफ़ी ज़्यादा फैल रहा था, जिससे जो है आपको राष्ट्रवाद की भावना और ज़्यादा तेज होती जा रही थी। भारत भी जो है इन सारे चेंजेस से आपको अछूता नहीं रहा। And atmosphere of chaos and anarchy, यानी कि भारत में भी जो है एक तरीके से उत्साह भर आया अठारहवीं शताब्दी में। जो मुगल एम्पायर था वो उस समय बिखर रहा था और कई सारे जो है दूसरे किंगडम्स, धीरे छोटे-छोटे किंगडम्स आपस में लड़ रहे थे। ये जो आपको अनेकता थी ये आपको यूरोपियन जो ट्रेडर्स थे या ट्रेडिंग कंपनियां थी उनके लिए एक बड़ा फ़ायदा उनको दिखाई दिया। उन लोगों ने क्या किया कि आपको उनके बीच में फूट डाल दिया और इस तरीके से भारत जो है वो आपको काफ़ी बुरे आपके इम्पेरियलिज्म में पड़ गया कई सालों तक। Great Britain made India as a colony, यानी कि आपको ग्रेट ब्रिटेन ने भारत में अपना उपनिवेश स्थापित कर लिया और इसका शोषण करना शुरू कर दिया अपने फ़ायदे के लिए। ये जो आपको इससे क्या हुआ कि जो हमारी लोकल इंडस्ट्रीज़ थी वो पूरी तरीके से टूट गई। इसके अलावा जो हमारे कपड़ा वगैरह के उद्योग थे वो पूरी तरीके से बर्बाद हो गए और भारत जो है पूरी तरीके से निर्भर हो गया अंग्रेज़ों के द्वारा जो आपको कपड़ा इम्पोर्ट किया जाता था उसी पर। एग्रीकल्चर को भी जो है बुरी तरीके से प्रभावित किया। आपको ब्रिटेन के जो लोग थे उनको जिस चीज़ का ज़रूरत होता था वो लोग वही चीज़ उगवाते थे, कैश क्रॉप्स वगैरह। इसके कई सारे जो हैं आपके किसानों की स्थिति काफ़ी दयनीय हो गई। India beside India है टू बियर, यानी कि भारत को जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में <clears throat> खुद ही रेवेन्यू की ज़रूरत थी और दूसरे टैक्सेस की, और ऊपर से उन लोगों को देना भी पड़ता था कि जो कॉलोनियल मास्टर्स उनके हुआ करते थे उनको। हावेवर वेस्टर्न आइडियाज़, लेकिन जो आपके पश्चिमी ये आपके आइडियाज़ थे इनलाइटमेंट या फिर नेशनलिज्म से इंस्पायर्ड, इस, इसने क्या किया, भारत को खड़ा किया इनके खिलाफ, और काफ़ी लॉन्ग स्ट्रगल के बाद भारत को आज़ादी मिली 1947 में। तो ये था आपका चैप्टर जो कि ख़त्म हो गया। अभी आप लोग इसका tick the correct option exercise आप लोग खुद से करेंगे, हम सिर्फ हिंट कर देंगे, ठीक है। मॉडर्न पीरियड इंडिया में कब स्टार्ट हुआ, तो मॉडर्न पीरियड जो है वो बीसवीं शताब्दी में, अट्ठारहवीं शताब्दी ही लिखेगा, अट्ठारहवीं शताब्दी में, एटीन्थ में। The industrial revolution, industrial revolution कहाँ शुरू हुआ, तो ब्रिटेन में। England import, English import, imports export amounted sixty thousand सत्रह सौ एक में। The American movement was dash even movement in the world, first even movement, first even movement, हाँ फर्स्ट ही लिखिएगा। The adoption of declaration of independence was on, यानी इंडिपेंडेंस का डिक्लेरेशन कब हुआ था, तो चार जुलाई को हुआ था। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, अमेरिकन रिवोल्यूशन में दिया हुआ है, हम्म, देखिए चार जुलाई को यहाँ पर दिया हुआ है। तो लास्ट वाले में आप क्या भरिएगा, चार जुलाई भर लीजिएगा। फिर द ब्लैंक्स में भी हम हिंट कर दे रहे हैं, इसको भी आप खुद से करिएगा। The process began in the England in the eighteenth century. The industrial revolution is looked upon as an dash in the history of the world. Change कह सकते हो, change. Dash was the first century to have reaped the gains and inventions of machines. Britain. The English government ruled over dash in North America. Colonies. The colonies led by George Washington were victorious and called themselves as the America, Americans. True false. In 1720 England used 1400, हाँ ये सही है, ट्रू कर लीजिए। The industrial revolution started in America, इसको फॉल्स कर लीजिए। Aurangzeb was the last Mughal emperor, इसको भी फॉल्स कर लीजिए। India became the importer of British clothes, नहीं, इसको भी फॉल्स कर लीजिए। ये सारे एक्सरसाइज आप लोगों को करना है खुद से और इस चैप्टर को बार बार रीडिंग डालना है। रहने देते हैं आज के लिए इतना ही। Thank you very much.